देश के Medical Infrastructure को मजबूत करने वाली एक और कड़ी जुड़ी इस साल ने दिखाया है कि स्वास्त ही संपदा है उन करमचारियों को भी बार बार याद कर रहा है जो कोरोना से लड़ाई के लिए जरूरी Medical Infrastructure तयार करने में दिन रात जुटे रहे मुश्किल भरे इस साल ने दिखाया है कि भारत जब एक जुट होता है तो मुश्किल से मुश्किल संकट का सामना को उस सामना वो कितनी प्रभावी तरीके से करते हैं भारत में बनी वैक्सीन तेजी से हर जरूरी वर्ग तक पहुँचे इसके लिए कोशिसें अंतीम चरणों में एम्स राज़कोष गुजरात के हिल्प नेटवर्क को और ससक्त करें पूरे देश में जिस इलाज और मेडिकल एजुकेशन को लेकर जिस केल पर काम हुआ उसका निस्चित लाब गुजरात को मिल रहा करीब देड़ करोड गरीबों को पांच लाख रुपिये तक का हेल्थ सॉलूशन भी ग्लोबलाइज दुनिया एक साथ आकर प्रयास करें रिस्पॉंड करें कि हेल्थ सॉलूशन भी ग्लोबलाइज किसी को बुरा दिखाने के लिए सामान्य मानिवी का कितना नुक्षान हो रहा है इसकी परवा कि ये बिना न जाने अंगिनत कालपनिक कुछ मात्रा में तो सुलूशन एक अंजान दुश्मन के खिलाव रड़ाई है तफाओं के बाजार गर्म नहोंने दे आपसे साधर आग्रह है कि आप सभा को संबोधित करें कि नवश्कार केमशे गुजरात्मा ठंडी बंडी शेग नहीं गुजरात के राजपाल आचार्य देवरत जी मुख्य मंत्री श्रीमान वीजय भाहरुपाने विदान साबा स्पीकर श्री राजेंद्र श्रिवेदी जी केंद्रिय स्वास्त मंत्री दॉक्टर हर्श्वर्धन जी डेपुटी सी एम भाई नितिन पटेल जी मंत्री मंडल के मेरे साथी स्रिमाना स्वीनी चववेजी मन्सुप भाई मानविया उर्श्वतम रुपाला गुजरास सरकार में मंत्री विदुपेंद्र सी चुडास्मा च्री किशोर कानानी अन्य सभी मंत्री गण, साउसद गण, धारासप्य गण अन्य सभी महानुभाव, भाई और भेनो नया साल दस तक दे रहा है आज देश के मेडिकल इंफरस्ट्रक्चर को मजबूत करने वाली एक और कड़ी जुढ रही है राज़कोट में आल इंडिया इंस्ट्टिट्ट अब मेडिकल साइंसीज का सिलान्यास गुजरात के साथ साथ पूरे देश में स्वास्त और मेडिकल इंजुशन के नेटवर्क को उसके कारण बन मिलेगा भाई और भेनो साल दो हजारा को बीस को एक नई नेशनल हेल्थ फैसिलिटी के साथ बिदाई देना इस साल की चुनोतियों को भी दरसाता है और नए साल की प्रास्विक्ताओं को बिश्पष्ट करता है ये साल पूरी दुनिया के लिए स्वास्त के रुप में अभूत पुर्वज चुनोतियों का साल रहा है इस साल ने दिखाया है कि स्वास्त ही संपदा है ये कथा हमें अमारे पुर्वजों ने क्यों सिखाई है ये हमें बार बार क्यों रटाया गया है ये 2020 ने हमें भली भाती सिखा दिया स्वास्त पर जब चोट होती है तो जीवन का हर पहलू बुरी तरह से प्रभावित होता है और सिर्फ परिवार नहीं पूरा सामाजिक दाइरा उसकी लपेट में आ जाता है और इसलिए साल का ये अंतिम दीन भारत के उन लाखों डॉक्टर्स हेल्थ वारियर्स सफाई कर्मियों दवा दुकानों में काम करने वाले और दूसरे फ्रंट लाइन कोरोना युद्धाओं को याद करने का है जो मानवता की रक्षा के लिए लगातार अपने जीवन को दाउं पर लगा रहे हैं कर्तव ये प्रतपर जिन साथियों ने अपना जीवन दे दिया हैं वे आज उन सब को आदर पुर्वक नमन करता हैं आज देश उन साथियों को उन वैग्णानिकों को उन करमचारियों को भी बार बार याद कर रहा हैं जो कोरोना से लड़ाई के लिए जरूरी मेडिकल इंफास्रक्टर तयार करने में दिन रात जुटे रहे हैं आज का दिन उन सत्पी साथियों की सराना का है जिनोंने इस मुश्किल दौर में गरीब तक भोजन और दूसरी सुविधाय पहुचाने में पूरे समर्पन के साथ काम किया इतना लंबा समय इतनी बड़ी आपदा लेकिन ये समाज की सामुहिक संगठिक ताकत समाज का सेवा भाव समाज की सम्वेदन सिलता उसी का नतिजा है कि देश वास्यों ने किसी गरीब को भी इस कठिनाई भरे दिनों में रात को भूखा सोने नहीं दिया ये सब नमन के पात्र है आदर के पात्र है साथियों मुश्किल भरे इस साल ने दिखाया है कि भारत जब एक जूट होता है तो मुश्किल से मुश्किल संकट का सामना को उस सामना वो कितनी प्रभावी तरीके से कर सकता है भारत ने एक जुड़ता के साथ जिस प्रकार समय पर प्रभावी कदम उठाए उसी का प्रणाम है कि आज हम बहुत बहतर सिती में हैं जिस देश में एक सो तीस करोड से ज़्यादा लोग हो गनी आबादी हो वहां करीब करीब एक करोड लोग इस बिमारी से लड़कर जीत चुके है कोरोना से पीडित साथ्यों को बचाने का भारत का रिकॉर्ड दुनिया से बहुत बहतर रहा है वहीं अब संक्रमन के मामले में भी भारत लगातार नीचे की तरब जा रहा है भाई और बहनों साल दोहजार बीस में संक्रमन की निराशा थी चिंताएं थी चारों तरफ सवाल या निशान थे 2020 की वो पहचान बन गई है लेकिन 2021 इलाज की आशा लेकर के आ रहा है वैक्सिन को लेकर भारत में हर जरूरी तैयारिया चल रही है भारत में बनी वैक्सिन तेजी से हर जरूरी वर्ग तक पहुचे इसके लिए कोशिशें अंतीम चर्णों में हैं दुनिया का सबसे बड़ा टीका करन अभ्यान चलाने के लिए भारत की तैयारियां जोरों पर है मुझे विश्वात है कि जिस तरह बीते साल संक्रमन से रोकने के लिए हमने एक जुढ होकर प्रयास किये उसी तरह टीका करन को सभल बनाने के लिए भी पूरा भारत एक जुढता से आगे बढ़ेगा साथियों गुजरात मैं भी संक्रमन को रोकने के लिए और अब तीका करन के लिए तैयारियों को लेकर प्रसंसनिय काम हुआ है बीते दो दसकों में जिस प्रकार का मेडिकल इंफरस्रक्टर गुजरात में तयार हुआ है वो एक बड़ी बज़े है कि गुजरात कोरोना चुनोती से बहतर तरीके से निपट पा रहा है एम्स राजकोर्ट गुजरात के हिल्थ नेटवर्क को और ससक्त करेगा मजबूत करेगा अब गंबीर से गंबीर बिमारियों के लिए राजकोर्ट में ही आधुनिक सुविधा उपलब्द हो रही है इलाज और सिख्षा के अलावा इससे रोजगार के भी अनेक अवसर तयार होंगे नए स्पताल में काम करने वाले लगबग पाँच हजार सीधे रोजगार उपलब्द होंगे इसके साथ साथ रहन सहन खाने पीने ट्रांसपोर्ट दूसरी मेडिकल सुविधाओं से जुड़े अनेक अप्रत्यक्ष रोजगार भी यहां बनेंगे और हमने देखा है कि जहां बड़ा अस्पताल होता है उसके बहार एक छोटा शहर ही बस जाता है भाई और भेनों मेडिकल सेक्टर में गुजरात के इस सभलता के पीछे दो दस्यकों का अनवरत प्रयास है समर्पन और संकल्प है बीते च्छे सालों में पूरे देश में जिस इलाज और मेडिकल एजुकेशन को लेकर जिस केल पर काम हुआ है उसका निस्चित लाब गुजरात को भी मिल रहा है साथियों बड़े अस्पतालों की स्थिती उन पर दबाव से आप भी भलिभाती परीचित है स्थिती ये थी कि आजादी के इतने दसकों के बाद भी सिर्फ छे एमस ही बन पाहे थे 2003 में अटल जी के सरकार ने छे और एमस बनाने के लिए कदम उठाए थे उनके बनाते बनाते 2012 आ गया था यानि 9 साल लग गये थे बीते छे सालों में दस नए एमस बनाने पर काम शुरू कर चुके हैं जिन में से कई आज पूरी तरह से काम शुरू कर चुके हैं एमस के साथ साथ देश में 20 एमस जैसे ही सूपर स्पेशलिटी होस्पिटल्स का निर्मार भी किया जा रहा है साथ हीओं शाल 2014 से पहले हमारा हेल्ड सेक्टर अलग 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 अपुरूच के साथ काम कर रहा है प्राइमरी हेल्ड केर का अपना सिस्टम था अलगों में सुमिधाय नके बराबर थी हमने हेल्ड सेक्टर में होस्पिटल ही होलिस्टिक तरीके से काम करना सुरू किया हमने जहां एक तरफ प्रिवेंटिव केर पर बल दिया वहीं इलाज की आधुनिक सुविधाओं को भी प्राथफिक्ता दी हमने जहां गरीब का इलाज पर होने वाला खर्च कम किया वहीं इस बात पर भी जोड दिया कि डॉक्टरों की संख्या में तेजी से वृत्ति हो साथियों आईश्मान भारत योजना के तहट देश भर के दूरदारत के इलाकों में लगभग देड़ लाख हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाने के लिए काम तेजी से चल रहा है अभी तक इन में से पचास हजार सेंटर सेवा देना सुरू भी कर चुके हैं लगभग पाँच हजार गुजरात में हैं इस योजना से अब तक देश के करीब देड़ करोड गरीबों को पाँच लाख रुपिये तक का मुप्त इलाज मिला है इस योजना ने गरीब भाई बेहनों की कितनी बड़ी मदद की हैं इसके लिए एक आंकड़ा मैं देश को बताना चाहता हूँ सात्यों आईश्मान भारत योजना से गरीबों के लगभग 30,000 करोड रुपिये से ज़्यादा बचे हैं 30,000 करोड रुपिये ये बहुत बड़ा रकम है आप सोचिए इस योजना ने गरीबों को कितनी बड़ी आर्थिक चिंता से मुक्त किया है कैंसर हो, हार्ट की प्राब्लेम हो, किड्नी की परेशानी हो अनेकों गंभीर बिमारियों का इलाज मेरे देश के गरीबों ने मुप्त कराया है और वो भी अच्छी अस्पतालों है सात्यों, बिमारी के दोरान गरीबों का एक और साती है जन आउशदी केंद्र देश में लगभग साथ हजार जन आउशदी केंद्र गरीबों को बहुती कम किमत पर दवाईयां उपलब्द करा रहे हैं इन जन आउशदी केंद्रों पर दवाईयां करीब करीब नब्बे प्रतिशत तक सस्ति होती है याने सो रुपी की दवाईय दस रुपी में मिलती है साड़े तीन लाग से जादा गरीब मरीज हर रोज इन जन आउशदी केंद्रों का लाब ले रहे है और इन केंद्रों की सस्ति दवाईयों की बज़े से गरीबों के हर साल आउशदन एवरेज च्छती सो करोड रुपीय खर्च होने से बच रहे है आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी मदद हो रही है वैसे कुछ लोगों के मन में सवाल उठ सकता है कि आखिर सरकार इलाज का खर्च कम करने दवाईयों पर होने वाले खर्च को कम करने पर इतना जोर क्यों दे रही है हमें से अधिकाउस उसी पुरुष्ट भूमी से निकले लोग है गरीब और मद्यमबर्ग में इलाज का खर्च हमेशा से बहुत बड़ी चिंता रहा है जब किसी गरीब को गंबीर बिमारी होती है तो इस बात की संभावना बहुत ज़्यादा होती है कि वो अपना इलाज कराए ही नहीं इलाज के लिए पैसे न होना गर के अन्य खर्च अपनी जिम्मेदारियों की चिंता व्यक्ति के वहवार में ये बड़्लाव लाही देती है और हमने देखा है जब गरीब बिमार हो जाता है पैसे नहीं होते हैं तो क्या करता है दोरे धागे की दुनिया में चला जाता है पूजा पाड़ की दुनिया में चला जाता है उसको लगता है मही से बच जाओंगा लेकिन वो इसलिए जाता है हम ये न कहें कि वो अंतसरता है वो इसलिए जाता है कि उसके पास सही जगा पर जाने के लिए पैसे नहीं है, गरीब ही उसको परिशान कर गये, साथ यो हमने ये भी देखा है, कि जो वहवार पैसे की कमी की विज़र से बदल लाता है, वही वहवार जब गरीब के पांस एक सुरक्षा कवर्थ होता है, तो वे एक आत्मिस्वास में बदल जाता है, आईश्मान भारत योजना के तहट, गरीबों का इलाज, लोगों के स्चिंता, इस वहवार को बदलने में सफल रहा है, जिसमें वो पैसे की कमी की वज़र से अपना इलाज कराने अस्पताल जाते ही नहीं थे, और कभी-कभी तो मैंने देखा है, कि घर के जो बुजूर हैं, ज्यादा बुजूर नहीं, 45-50 साल के आई, बड़े वेक्टी, वे इसलिए मिमार दमाई नहीं कराते हैं, वो कहते हैं कर्ज हो जाएगा, तो सारा कर्ज बच्चों को देना पड़ेगा और बच्चे बरबाद हो जाएगे, बच्चों की जिन्दगी बरबाद नहों, इसलि कर्द जेलें, लेकिन बच्चों के नसिब में कर्ज ना आएं, इसलिए वो ट्रिट्मेंट नहीं कराते हैं, खास पर ये भी सही है, कि प्राइवेट होस्पिटल जाने के तो गरीब पहले कभी सोची नहीं पाता था, आईश्वान भारत के बाद, अब ये भी बदल रहा है सात्यों अपने स्वास्त की सुरक्षा का एहसास, इलाज के लिए पैसे की उतनी चिंता का न होना, इसने समाज की सोच को बदल दिया है, और हम इसके नतीजे भी देख रहे हैं, आज हेल्थ और वैलनेस को लेकर, एक सतर्ता आई है, गंबीरता आई है, और ये सिर्फ शहरों में हो रहा है, इसा नहीं है, अब दूसरे देश के गावों में भी, अब ये दूर सुदूर, हमारे देश के गावों में भी ये जागरूता हम देख रहे हैं, ब्यावहार में परिवर्तन के ऐसे उधारण अन्निक शेत्रों में भी नजर आ रहे जैसे सोचालयों की उपलब्दता से लोगों को स्वच्छता के लिए और जागरुक किया है हर गर जल अभियान लोगों को स्वच्छ पानी सुनिशित कर रहा है पानी से होने वाली बिमारियों को कम कर रहा है रसोई में गैस पहुँचने के बाद ना सिर्फ हमारी बहन बेटियों का स्वात सुधर रहा है बलकि पूरे परिवार में एक सकारत्मक्ता की सोच आई है गर्भवती महलाओं को रेगुलर चेक आपके लिए प्रोट्साइट किया है और चेकप के कारण उनको पहले से गंभीरता की तरफ इंगित कर दिया जाता है इसका लाब यह हो रहा है कि गर्भावस्ता के दोरान जो कॉंप्रिकेटेड केसिस होते हैं वो जल्दी पकड में आते हैं और उनका समय पर इलाज भी होता है वहीं प्रधान मंत्री वामात्रू बंदना योजना के द्वारा यह सुनिशित किया जा रहा है कि घर्भवती महलाओं को परियाप्त पोशन मिले देखभाल मिले पोशन अभ्यान ने भी उनमें जागरूत्ता बढ़ाई है इन सारे प्रयासों का एक बहुत बड़ा लाप यह मिला है कि देश में maternal mortality rate माता मृत्युदर पहले के मुकाबले काफी कम हो रहा है सात्यों सिर्फ outcome परिणाम पर ही focus करना काफी नहीं होता है impact महत्पुण है लेकिन implementation भी उतना ही महत्पुण है और इसलिए मैं समझता हूँ कि व्यावार में व्यापक परिवर्तन लाने के लिए हमें सबसे पहले process प्रक्रिया में सुधार करना आवशक होता है बीते बर्षों में देश पर इस पर बहुत जोर दिया गया है इसका नतिया यह है हम देख रहे हैं कि देश के health sector में जहां जमीनी स्थर पर बढ़लाव आ रहा है और लोगों को जो सबसे बड़ी चीज मिली है वो है access स्वास्त सुवीधाओं तक उनकी पहुंच और मैं स्वास्त और सिक्षा के expert से आज ये भी आगरह करूंगा कि वो सरकार की इन योजनाओं का बेटियों की education पर जो प्रभाव बढ़ा है उसका जरूर अध्यन करें ये योजना है ये जागरुता एक बड़ी वज़े है जो स्कूलों में बेटियों की drop out rate में कमी ला रही है साथियों देश में medical education को बढ़ावा देने के लिए भी mission mode पर काम चल रहा है medical education की management में जूडी समस्याओं में reforms किये पारमपारीग भारतिये चिकित्सा से जूडी सिक्षा में भी जरूरी reforms किये national medical commission बनने के बाद health education में quality भी बहतर होगी और quantity को लेकर भी प्रगति होगी graduates के लिए national exit test उसके साथ साथ दो साथ का post mbbs diploma हो या फिर post graduate doctor के लिए district residency scheme हो ऐसे नए कदमों से जरूरत और गुणवत्ता दोनों स्तर पर काम किया जा रहा है साथियों लक्ष ये हैं कि हर राज्य तक aims पहुंचे और हर तीन लोग सबाख छेत्र के बीच में एक medical college जरूर हो इनी प्रयासों का परणाम है कि बीते छे साल में mbbs के 31,000 नई सीटे और post graduate के में 24,000 नई सीटे बढ़ाई गई है साथियों health sector में भारत जमीनिस्टर पर बड़े परिवर्तन की और बढ़ रहा है अगर 2020 health challenges का साल था तो 2021 health solutions का साल होने वाला है 2021 में बिश्व स्वास्थ को लेकर और ज्यादा जागुरु होकर समाधानों के तरफ बढ़ेगा भारत ने भी जिस तरफ 2020 में health challenges में से निपटने में अपना योगदान दिया है वो दुनिया ने देखा है मैंने शुरू में इनका जिक्र भी किया है सातियों भारत के ये योगदान 2021 में health solutions के लिए solutions के scaling के लिए महत्वपुन होने वाला है भारत future of health और health of future दोनों में ही सबसे महत्वपुन रोल निपाने जा रहा है यहां दुनिया को competent medical professionals भी मिलेंगे उनका सेवा भाव भी मिलेगा यहां दुनिया को mass immunization का experience भी मिलेगा और expertise भी मिलेगी यहां दुनिया को health solutions और technology को integrate करने वाले startups और startup ecosystem भी मिलेगा यह startups healthcare को accessible भी बना रहे हैं और health outcomes को improve भी कर रहे हैं सात्यों आज हम सब यह देख रहे हैं कि बिमारिया अब कैसे globalize हो रही है इसलिए यह समय की है और यह समय है कि health solutions भी globalize हो दुनिया एक साथ आकर प्रयास करे रिस्पॉंड करे आज अलग थलग प्रयास साहिलोज में काम करना यह रास्ता काम आने वाला नहीं है रास्ता हैं सब को साथ लेकर चलना सब के लिए सोचना और भारत आज एक ऐसा global प्लेयर है जिसने यह करके दिखाया है भारत ने दिमांड के मुताबिक adapt, evolve and expand करने की अपनी किशमता को साबित किया है हम दुनिया के साथ आगे भड़े collective efforts में value addition किया और हर चीज से उपर उठर हमने सिर्फ और सिर्फ मानवता को केंदर में रखा मानवता की सेवा की आज भारत के पास चमता भी है और सेवा की भावना भी है इसलिए भारत global health का nerve center बनकर उभना है दो हजार इकीस में हमें भारत की इस भुमिका को और मजबूत करना है साथियों हमार यहां कहते हैं सर्वम अन्य परित्यज शरिरम पालिये दत है याने सबसे बड़ी प्रात्विक्ता शरीर के स्वास्त की रक्षा ही है सब कुछ छोड़कर पहले स्वास्त की ही चिंता करनी चाहिए नए साल में हमें इस मंत्र को अपने जीवन में प्रात्विक्ता के साथ उतारना है हम स्वस्त रहेंगे तो देश स्वस्त रहेगा और हम यह भी जाने जो फिट इन्डिया मुमेंट चल रहा है हो सिर्म नवजवानों के लिए हैसा नहीं है हर उम्रे के लोग यह फिट इन्डिया मुमेंट से जूड़ने चाहिए और यह मौसम भी फिट इन्डिया के अपने मुमेंट को गटी देने के लिए बहुत अच्छा है कोई परिवार ऐसा नहों चाहिए योग की बात हो चाहिए फिट इन्डिया की बात हो हमें अपने आपको स्वस्त रखना ही होगा बिमार होने के बाद जो परिशानिया होती है स्वस्त रखने के लिए उतने प्रहत्त नहीं करने पड़ते हैं और इसलिए फिट इन्डिया इस बात को हम हमेशा यात रखे अपने आपको फिट रखे अपने देश को फिट रखे ये भी हम लोगों का करता वे हैं राजगोड के मेरे पैरे भाईयों बहनों, गुजरान के मेरे पैरे भाईयों बहनों ये बात न भुलें, कि कोरणा संक्रमन गड़ जरूर रहा है, लेकिन ये ऐसा वाइरस हैं, जो तेजी से फिर चपेट में ले लेता है, इसलिए दोगज की दूरी मास्क और सैनिटेशन के मामले में धील बिल्कुल नहीं देनी है नया साल हम सभी के लिए बहुत खुश्यां लेकर के आए आपके लिए और देश के लिए नया साल मंगल हो लेकिन मैं ये भी कहूँगा मैं पहले कहता था जब तक दवाई नहीं तब तक डिलाई नहीं बार बार कहता था अब दवाई सामने दिख रही हैं कुछी समय का सवाल है तो भी मैं कहूँगा पहले मैं कहता था दवाई नहीं तो डिलाई नहीं लेकिन अब मैं फिर से कह रहा हूँ दवाई भी और कड़ाई भी कड़ाई भी बरतनी है और दवाई भी लेनी है दवाई आ गई तो सब छूट बल गई ये ब्रह्म में मत रहना दुनिया यही कहती है वैज्ञानिक यही कहते है और इसलिए अब मंत्र रहेगा हमारा 2020 का दवाई भी और कड़ाई भी दूसरी एक बात हमारे देश में अफ्णाओं का बाजाः जरा तेज रहता है भाती भाती के लोग अपने नीजी स्वात के लिए कभी घैर जिम्मारा वेवार के लिए भाती भाती अफ्फाएं फहराते हैं हो सकता है जो बैक्षिन का काम पारंब हो तो भी अफ्वाउं का ब बुरा दिखाने के लिए सामान्य मानिवी का कितना नुक्षान हो रहा है, इसकी परवा किये बिना न जाने अंगिनत काल्पनिक जूप फैलाए जाएंगे, कुछ मात्रा में तो सुरू भी हो चुके हैं, और भोले भाले गरीब लोग या कुछ बदिरादे से काम करने वाले बढ़े कन्विक्षन के साथ इसको फैलाते हैं, मेरा देश वासियों से आगर होगा कि कोरोना के खिलाब एक अंजान दुश्मन के खिलाब लड़ाई है, अफ्वाओं के बाजार गर्म न होने दे, हम भी सोशल मेडिया में कुछ भी देखा बेना फॉरवर्ड न करें, हम अभी एक जिम्मिवार नागरिक के रूप में, आने वाले दिनों में देश के अंदर स्वास्त का जो अभ्यान चलेगा, हम सब अपनी तरब से योगदार दे, हम सब अपनी तरब से जिम्मिवारी उठाएं, और जिन लोगों के लिए पहले ये बात पहुचानी हैं, उनमे हम पूरी मदद करें, जैसे ही वक्षिन का मामल आगे बढ़ेगा, देश वास्यों को समय पर उसकी सूचना मिलेगी, मैं फिर से एक भार, दो हजारी कीस के लिए आप सब को बहुत-बहुत शुब पामनाय देता हूं, और राजकोट ना मारा भाईयो बेनों ने आजे गण समय मने फरी दर्शन करवानों मोको मले होचे, खासी मोटी संख्या में अपना बदाना दर्शन थे रहाचे, आपना असिर्वाद मली रहाचे, मारा माटे दूखनी पन गड़ी छे, कानके मारा एक अच्छा मित्र, बाय अभई भार्दवाच, एमना में गुमावी दीदा, कोरुना ने कारणे गुमावी दीदा, आजे जारे राजकोट वासियों नी बच्चे आवेश्वी तारे, यह भई नुस्मारन थो बहुत स्वाभाविक्षे, वो यह मने आदर पूर्वक स्रद्धांजली पना पूछो, और फरी एक बार राजकोट वासियों ने गुजरा पंजाब अते पंजाब यतनाल जोड़या हर मुद्धा, हर खबर, निर्पाख तरीके नाल, तो अड़े तक पहुंचान दी कोशिश विच्च, तुसी मी देवो साधा साथ, ता हुने लाइक करो साधा फेस्बुक पेज, सब्सक्राइब करो यूट्यूब ते, अते फॉल दी निर्पाख हवास, विजिट करो www.nirpakhpost.com